हेलो दोस्तों, welcome to sleepy classes. दोस्तों आज हम एक ऐसा टॉपिक करने वाले हैं कि जो काफ़ी बच्चों के मन में होगा जिन्होंने इस बार प्री दिया या फिर अगली बार देना है, कि क्या ये Current Affairs जो हैं वो रियली रेलिवेंट हैं यूपीएससी के लिए। तो इसका आंसर मैं दूंगा, विद प्रूफ दूंगा। तो अगर हम देखें तो रिसेंट टाइम जो एग्ज़ाम हुआ, जो प्री हुआ यूपीएससी, तो वहाँ पे हमें क्या देखने को मिला कि कुछ क्वेश्चन है काफ़ी बेसिक्स पूछे गए। तो मतलब यूपीएससी का जो पहला पैटर्न था उसकी तरफ थोड़ा सा मूव किया उन्होंने। सो, हमेशा अनप्रेडिक्टेबल रहते हैं कि लास्ट ईयर बहुत डिफिकल्ट पेपर पूछ डाल दिया, अब बच्चे डिफिकल्ट पढ़ के गए, अब थोड़ा सा वो बेसिक की तरफ चले गए। वो नेचुरली वो भी बच्चों के लिए डिफ़िकल्ट होगा क्योंकि उन्होंने पहले लास्ट ईयर जो है काफ़ी चीज़ों जो है हाई स्टैंडर्ड की पढ़ी, तो उसमें क्या होता है कि आपका जो बेसिक है ना वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं कमज़ोर हो जाता है जब आप बहुत सी चीज़ें ट्राई करने की कोशिश करते हैं, तो उसकी वजह से दिक्कत आती है। अब यहाँ पे Current Affairs का क्या रोल है, तो यहाँ पे जैसे देखते हैं, मैं science and tech and environment के कुछ आपको स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा, बहुत ज़्यादा नहीं मैं कवर करने वाला। आप यूट्यूब पे वीडियो पढ़ी है स्लीपी की, जीएस की, उसके अंदर दिखाया गया। जैसे मेटावर्स है, ये सिंपल था, कोई भी किसी ने भी कहीं से भी पढ़ा होगा वो किया होगा। तो जैसे जायंट स्टार और दूसरा है, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो वीडियो के अंदर। Then यहाँ पे अगर हम बात करें तो रडार के बारे में, रडार एंड लिडार, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन थे ना, ये पहले आते थे साइंस एंड टेक के अंदर, जहाँ पे क्या है कि आपको बहुत ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपकी अंडरस्टैंडिंग है तो आप उसको सॉल्व कर पाओगे। सबमरीन, ये भी एक सिंपल क्वेश्चन था, no doubt. Then membrane bioreactor, ये आ, अपना डाउन टू अर्थ के अंदर आर्टिकल है, बहुत अच्छा आर्टिकल था वो, उसको डिटेल में हमने पढ़ा, वहाँ पे डिस्कस किया गया। Then अगर हम यहाँ पे बात करें फीड स्टॉक, जैसे ये है, तो अब Current Affairs के अंदर सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल था, है ना। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो है आपकी वेबसाइट के ऊपर, ये है वेबसाइट के ऊपर, वेबसाइट के ऊपर, तो क्या आप वेबसाइट के ऊपर जा सकते हो, ये दिक्कत है। यहाँ पे मैं बताऊंगा इसके बारे में। यहाँ पे कॉर्न ग्रेन है, ठीक है, तो ये चीज़ें आपके ध्यान रखनी है, ये भी Current Affairs के अंदर कवर किया गया। सीकड़ा, ये देखो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा नहीं पता, ये तो न्यूज़ में था, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये इसकी प्रॉपर न्यूज़ थी, राइट। तो यहाँ से अगर आपको पता चल गया कि भाई ये इंसेक्ट है, तो अपना आंसर वहाँ पे निकल आया, बाकी उसे हमारा लेना देना है नहीं, ठीक है जी। तो then पीफास के बारे में बात करें तो ये भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक था जो Current Affairs के अंदर, जो अगेन ये Current Affairs के अंदर था। अब यहाँ पे हमें क्या पता चलता है, issue while preparing Current Affair, तो इत, इतना तो समझ आ गया भाई Current Affairs इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब Current Affairs इंपॉर्टेंट है ये समझ आ गया, लेकिन Current Affairs को प्रिपेयर कैसे करें, है ना, कि कैसे हम क्या कर सकते हैं कि जिससे जो है Current Affairs प्रिपेयर हो और क्या उसके इंग्रेडिएंट होने चाहिए। अभी जो मैंने आपको एग्जांपल दी उसके अंदर एक चीज़ श्योर है कि Current Affairs से क्वेश्चन आते हैं, वो मैंने सिर्फ दो सब्जेक्ट दिखाए और भी बहुत से हैं। आईआर के अंदर कितने Current Affairs से क्वेश्चन है। अब Current Affairs इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरा हमने ये समझा कि जैसे Current Affairs एक होता है क्रूड, दूसरा होता है डिराइव्ड।
ठीक है, डिराइव्ड और क्रूड में क्या फ़र्क होता है? ये क्रूड Current Affairs ऐसा Current Affairs होता है जो अगर आपने न्यूज़ में नहीं है तो आप उसके बारे में नहीं पढ़ते। जैसे सीकड़ा, सीकड़ा के बारे में हमने पढ़ा तो एज सच अगर आप एनवायरनमेंट में नहीं पढ़ते, अगर ये Current Affairs में ना होता तो उसको हम क्रूड बोल देते हैं। ठीक है, then जैसे हमने आ, उसके बारे में बात की कि सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल, तो उस वो अगर Current Affairs में नहीं होता तो हम नहीं पढ़ते। डिराइव्ड क्या होता है? मान लीजिए आपको कोई गवर्नर का क्वेश्चन आ गया, जैसे हमें रडार का क्वेश्चन आया, रडार का क्वेश्चन क्या है कि वो करंट में था लेकिन हम स्टैटिक में पढ़ते हैं, तो मतलब डिराइव्ड का मतलब क्या होता है कि वो स्टैटिक में है आपके और लेकिन करंट में भी आ गया, तो उसको हमने डिटेल में पढ़ना होता है। ये मैं हमेशा बताता हूँ। अब ये तो Current Affairs हमने समझ आया कि हाँ इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब यहाँ पे मान लीजिए आप क्या करते हो, आप जो सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल के फीड स्टॉक की बात करते हैं, ये Current Affairs है, तो आप अगर इसको पढ़ते हैं क्या इससे आपका क्वेश्चन सॉल्व होता है? नहीं, आपको उसकी वेबसाइट के ऊपर विजिट करना पड़ेगा, वेबसाइट से कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन निकालनी पड़ेगी जिससे आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए। अब बच्चे ज़्यादातर क्या करते हैं जो प्रिपेयर करते हैं, आपने द हिंदू कोई पढ़ता है, कोई इंडियन एक्सप्रेस पढ़ता है, या फिर बच्चे करते हैं मंथली पढ़ते हैं। अब वो धीरे धीरे जाके क्या होता है कि आप मंथली बहुत सी इकट्ठी कर लेते हो, आपके साथ होता होगा 110% मैं गारंटी देता हूँ, आप मंथली Current Affairs पढ़ते हो, लेकिन जैसे जैसे एग्जाम प्री आपके पास आ जाता है आपको समझ नहीं आता ऐसे मंथली कैसे पढ़े, तो फिर आप क्या करते हो पी टी थ्री सिक्सटी फाइव उसको पढ़ लेते हो। अब इसके अंदर तो बिल्कुल शॉर्ट है, ठीक है, ये तो हेडलाइन है Current Affairs की, तो उसके कोई ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है नहीं। अब यहाँ पे हमें करना क्या पड़ेगा, तो या तो अगर आप मंथली पढ़ रहे हो, ठीक है, तो उसको आपके वहाँ से आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे या कुछ करना पड़ेगा, या फिर आप क्या करो, आप पी टी थ्री सिक्सटी फाइव पढ़ते हो, उसके अंदर वैसे हेडलाइन है, वो दोनों में दिक्कत है। तो हमें क्या करना है, आइडियली Current Affairs कैसे प्रिपेयर करना है उसके ऊपर मैं बात करता हूँ। तो जो भी बच्चे जो है 2025 के अंदर जो करंट एग्जाम देने वाले हैं उनको ये ध्यान रखना है कि आपके Current Affairs के अंदर कुछ चीज़ें होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? एक तो इन डेप्थ कवरेज, मतलब अगर कोई Current Affairs है, आपने न्यूज़पेपर में पढ़ा या कहीं पढ़ा या मंथली में पढ़ा, किसी कहीं पे भी, उसका खुद का दिमाग लगाना। इंस्टीट्यूट के ऊपर ऐसा आपको जो मैगजीन मिलती है मंथली, उसके ऊपर ऐसा नहीं है कि वो हंड्रेड परसेंट होती है। हमेशा ध्यान रखो, अगर कोई मैगजीन है, मंथली मैगजीन है, तो उसके अंदर जो मटेरियल है वो उन्होंने अपने हिसाब से डाला हुआ है। अब उसको इलेबोरेट कौन करेगा, डिटेल कौन बताएगा, या उससे कोई डिराइव्ड टॉपिक निकलता है, ठीक है, वो कौन बताएगा, उसकी एप्लीकेशन कौन बताएगा। तो ये आपको प्रिपेयर करनी है। यहाँ से प्रोसेस चलती है दोस्तों, तभी अपना आंसर निकलेगा। आपको Current Affairs आता है नो डाउट, लेकिन क्या आप वहाँ पे उस Current Affairs को यूज़ करके क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Then वो न्यूज़ जो है उसको Current Affairs के साथ जो है कि जो जो रेलिवेंट, अब जैसे बहुत सी न्यूज़ आती है, आप देखते हो इंटरनेट के ऊपर जाओ भाई, आप साइंस एंड टेक के अंदर दो सौ न्यूज़ भी कर सकते हो, ठीक है, लेकिन वो रेलिवेंट कौन सी है, हमने उसके ऊपर जाना है, तो वो सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है।
इसके अलावा स्टैटिक के साथ रिलेट करना मैंने आपको बताया derived current affair, then comprehensive updates, आप PIB, Hindu, Indian Express, Down to Earth और बहुत सी जो है वेबसाइट्स है, है ना, ये सभी को इंटीग्रेट करना यूपीएससी के हिसाब से। Then monthly current affair class per subject, ये ये है हमारा जो स्लीपी का कोर्स। अब ये सारी चीज़ें देख के जो हमने डिसाइड किया उसके बारे में बताता हूँ, ठीक है। आप खुद अपना भी प्रिपेयर कर सकते हो या कहीं से भी आपको लगता है वहाँ से कर सकते हो। मैं ये नहीं कहता कि आपको स्लीपी का ही जो है, जो मैं पैटर्न बताने वाला हूँ उसी से प्रिपेयर करना है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, मंथली मैगजीन पहले भी आती थी, सभी पढ़ते थे, मंथली मैगजीन आती थी, ठीक है, बहुत से बच्चे पढ़ते हैं। हमने इस बार क्या किया, पहले हमारे वीकली Current Affairs होते थे, अब हमने क्या किया, मंथली Current Affairs जो है, मंथली Current Affairs जो है वो वीडियोज़ आएंगी। मतलब जैसे मान लो साइंस एंड टेक का पूरे महीने का जो भी Current Affairs है उसकी एक मैं वीडियो बनाऊंगा कि क्या क्या Current Affairs है, उसको एक्सप्लेन करूंगा। तो ये स्टूडेंट का काम हो गया। मतलब आप फुल मंथ जो है आप अपना जीएस पढ़ो, आप अपना ऑप्शनल पढ़ो, आप एथिक्स पढ़ो, जो भी पढ़ना पढ़ो, और साथ में आप न्यूज़पेपर अगर पढ़ना है आपने आधा घंटा पढ़ दिया। उसके बाद क्या है, मंथ के लास्ट में आपने क्या करना, एक जो है अपना तीन चार दिन जो है वो देने, ठीक है। तीन चार दिन क्यों मैं बोल रहा हूँ, अगर आपने थोड़ा थोड़ा करके पढ़ना है, अदरवाइज फुल मंथ का, फुल मंथ का जो Current Affairs है उसको हम कितने टाइम में कवर करेंगे, उसको करेंगे टू आवर के अंदर हम कवर। तो मतलब दो से दो घंटे लगेंगे, आप पढ़ रहे हो, आपने नोट्स भी बनाने, तो आप ये मान के चलो कि पाँच घंटे के अंदर आपका पूरा Current Affairs कवर हो जाएगा। अब ये जो Current Affairs है ये आपको याद भी रहेगा क्योंकि वीडियो की फॉर्म के अंदर आपको मिलेगा विद मंथली, तो आपका कोई दिक्कत नहीं रहेगी कि मेरा Current Affairs छूट गया। तो ये बेसिकली हमने अभी स्टार्ट किया है। अब ये जो कोर्स है अपना, ये इसका जो प्राइस है सेवेंटी टू हंड्रेड है, इसके ऊपर टेन परसेंट जो है जो पहले बच्चे ज्वाइन करेंगे तो उनको ऑफर मिलेगा और सिक्सटी फोर एट ज़ीरो का ये मिलेगा आपको। यहाँ पे जो Current Affairs है उसके साथ साथ आपको जो क्वेश्चंस हैं प्रीवियस ईयर, ये भी सब कुछ मिलेगा। अगेन मैं ये ये मेरा व्यू है, हमने जो लास्ट ईयर किया उससे एक इम्प्रूवमेंट दी कि भाई मंथली दे दें ताकि बच्चे को बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। पहले क्या होता था, वीकली आते थे, अब मंथली उसको हमने कन्वर्ट इसीलिए किया है कि बच्चा महीने के लास्ट में देखे और काम खत्म हो जाए। क्यों? क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे प्रिपेयर कर रहे हैं तो हमें तो उनके साथ कम्पीट करना है, इसीलिए ये काम स्टार्ट किया है। I hope कि आपको ये पसंद आया होगा। या फिर अगर आपको मान लो ये कोर्स नहीं लेना, आपका मन है कि मेरे पास पैसे नहीं है या कुछ है, कोई दिक्कत है, देन इवन देन आप अपना सेल्फ प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप अफोर्ड कर सकते हो, this is the best initiative जो यूट्यूब पे हम अभी लेके आए। पहले फ्यू मिनट प्रीमिक्स स्लीपी के ही बेस्ट है, वही चलते हैं, टॉपर्स ने बहुत से इसके बारे में अपने रिव्यू भी दिए। ये भी एक कोर्स है जो जो आने वाले टाइम में टॉपर इसके बारे में ज़रूर बात करेंगे, ये मेरी गारंटी है। So this is all. So I hope कि आप लोग समझ आया होगा, आपने कुछ सीखा होगा। मिलते हैं next time. Thank you very much.